झूठ मत बोलो, सच बताओ तुमने इस फोन के लिए पैसा इकट्ठा किए थे कि नहीं किए हो ना? तो देखो बात यह है ना कि क्योंकि मेरे पास फोन नहीं है और जिन लोगों ने रिव्यू ऑलरेडी आपको दे चुका है वो लोग ठीक से रिव्यू करके आपको नहीं दिखाएंगे because of brand interactions, आपको पता है। तो मैंने क्या की, पूरा दिन रिसर्च की, बहुत सारे वीडियोस देखा, गूगल में सर्च की और देखने के बाद मेरे दिमाग में एक सवाल आया, ये क्या टट्टी फोन है। अब आप लोगों को लग सकता है कि भाई इसके पीछे लॉजिक क्या है, शुरू करते हैं। बट पहले अगर आपको लगता है कि नहीं ये बंदा मेहनत करता है तो please do subscribe and like, क्योंकि गाइस मैंने इसी टॉपिक मतलब यही वीडियो मैंने कल शूट की यस्टरडे, लेकिन उसमें जो है ना साउंड नहीं रिकॉर्ड हो पाया, कुछ ग्लिचेस की वजह से शायद रिकॉर्डिंग में आ, मेरे से गलती हो गया, ठीक है। तो ये सेकंड शूट है, तो आप लोग महसूस कर सकते हो कि हाँ कितना ज़्यादा प्रॉब्लम होता है सेकंड टाइम, मतलब पूरा वीडियो शूट करने में मेहनत बहुत ज़्यादा लगता है, ठीक है। तो लाइक ज़रूर कर देना। Galaxy F15 5G नाम सुनकर लगता है कि नहीं इसमें बहुत सारा कुछ खास है, जैसे कि 90 हर्ट्ज की रिफ्रेश रेट के साथ सुपर एमोलेड डिस्प्ले। वैसे इसके ऊपर आऊंगा, लेकिन इश्यूज की बात करते हैं स्पेक्स को छोड़कर, वो इसलिए क्योंकि वीडियो लंबा होगा। सबसे पहला दिक्कत, no charger in the box. देखो सैमसंग ने एक गेम खेला है, अगर आपको चार्जर चाहिए तो आप पहले ही जब आप फोन को लोगे तब 200 या फिर 250 रुपए दे के चार्जर ले सकते हो। आपको लग सकता है कि चलो इसमें कौन सी बड़ी बात है, तो हमने ढाई सौ रुपए दे दी और चार्जर ले ली, लेकिन इसमें घाटा आपकी है ना कि सैमसंग की, because 25 वाट की चार्जर ये ऐसा बिजनेस है, आपको ऐसा महसूस होगा कि नहीं इसमें हमारी घाटा नहीं है, लेकिन एक्चुअली में गाइस ये हम लोगों की घाटा है। सेकंड जो आपको चीज देखने के लिए मिलेगा, जो कॉर्नर्स है ना फोन की, जो साइड कॉर्नर्स है, मतलब जो बिल्ड क्वालिटी है ना, उसमें एक मेजर दिक्कत है, आपको कट्स या फिर ज्वाइन देखने के लिए मिल जाएगा। गाइस देखिए जो फ्रेम है स्मार्टफोन की वो तो वैसे प्लास्टिक है, लेकिन जो आप लोग कॉर्नर्स वगैरह देखोगे वहां पे आपको ज्वाइंट्स नजर में आएगा, मतलब जहां पे ज्वाइंट की है ना वहां पे आपको कट देखने के लिए मिलेगा चारों ही तरफ। और ये आप लोगों को लग सकता है कि चलो ये डिजाइन हो सकता है, नहीं गाइस ये डिजाइन नहीं है, ये मैन्युफैक्चरिंग में या फिर जिसने इस मॉडल को डिजाइन की है उसमें दिक्कत है, इसीलिए ये एक मेजर इशू है जो आपको धीरे धीरे खराब लगेगा, मतलब ऐसा लगेगा कि नहीं ये स्मार्टफोन एक सेकेंड हैंड स्मार्टफोन है। गाइस देखिए यहाँ पे बुराई बहुत ज्यादा होने वाला है, तो अगर आप सैमसंग लवर हो तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि आप ओपन माइंड से इस वीडियो को देखो ताकि आपकी लॉस ना हो। थर्ड मेजर दिक्कत है स्लो फिंगरप्रिंट। मे बी गाइस आप लोगों को लगे कि नहीं हमने तो इनिशियल इंप्रेशन देखा जहां पे कि फिंगरप्रिंट बहुत ही ज्यादा फास्ट है, तो देखो किसी भी डिवाइस इनिशियली बहुत ही ज्यादा फास्ट होता है या फिर बहुत ज्यादा चालू होता है, उसके पीछे रीजन ये है, सबसे पहली बात उस स्मार्टफोन में डेटा कम है, यानी कि जो स्टोरेज है ना वो कम यूज हो रहा है। सेकेंड थिंग प्रोसेसेस कम है क्योंकि आपने आपके एप्लीकेशंस को इंस्टॉल नहीं किए हो अब तक, इसीलिए। थर्ड थिंग आप लोग इंटरनेट कनेक्शन को उतना अच्छे तरीके से फिट नहीं किए हो, इसलिए मतलब आप लोग फेसबुक बैकग्राउंड में, व्हाट्सएप बैकग्राउंड में ये सब यूज नहीं कर रहे हो, इसीलिए फास्ट हम लोगों को दिखता है। लेकिन असल में जब भी आप लोग सारे के सारे चीजें इंस्टॉल कर लोगे तो वो डिवाइस बहुत ही ज्यादा स्लो हो जाएगा तीन या फिर चार दिन के अंदर।
Same case Samsung Galaxy F15 5G में आपको देखने के लिए मिल जाएगा, मतलब कि फिंगरप्रिंट स्लो आपको डेफिनेटली देखने के लिए मिलेगा तीन या फिर चार महीने के बाद। या फिर फोर्थ जो इशू है ना वो है नो स्क्रीन रिकॉर्डर। अब ये कैसा फुद्दूपंती है, आप लोगों को लग सकता है कि चलो हम लोग थर्ड पार्टी एप्लीकेशन इंस्टॉल करके स्क्रीन को रिकॉर्ड कर लेंगे, तो उसमें दिक्कत ये है, देखो बेसिकली जो स्क्रीन रिकॉर्डर डिवाइस में दिया जाता है उससे हम सिस्टम साउंड को रिकॉर्ड कर सकते हैं किसी भी दिक्कत ना देख के। लेकिन जब भी आप थर्ड पार्टी से सिस्टम साउंड को रिकॉर्ड करोगे, आपकी जो स्क्रीन रिकॉर्डर है थर्ड पार्टी एप्लीकेशन जो करता है, ठीक है, उसमें साउंड ठीक से रिकॉर्ड नहीं होता है। यही एक मेजर दिक्कत है थर्ड पार्टी साउंड रिकॉर्डर मतलब स्क्रीन रिकॉर्डर एप्लीकेशंस के अंदर। नेक्स्ट इश्यू फ्रेम ड्रॉप या फिर लैगी यूआई, ये बहुत मेजर है। जैसे कि फिंगरप्रिंट सेंसर स्लो काम करेगा इस स्मार्टफोन में कुछ दिन के बाद, वही सेम सिनेरियो आपको यूआई में भी देखने के लिए मिलेगा। हालांकि इनिशियल इंप्रेशन बहुत ही ज्यादा फास्ट है, लेकिन उससे फर्क नहीं पड़ता। जब फोन को अपडेट करोगे तब वो अपडेट फाइल्स या फिर आपकी पर्सनल फाइल्स या फिर आपकी पर्सनल एप्लीकेशंस सारा कुछ मिलकर एक साल के अंदर अंदर फोन अल्टीमेट स्लो होने वाला है, ये लिखकर मैं आपको गारंटी दे सकता हूं। हालांकि मेरे पास फोन नहीं है, लेकिन जो लोग ऑलरेडी ले चुका है वो लोग वही आपको इंफॉर्मेशन देंगे। आप यकीन कर सकते हो मेरी बातों के ऊपर, क्योंकि मैं खुद एक टेकी क्रिएटर हूं, मतलब मैं खुद एक टेकी बंदा हूं, तो आप लोग मुझ पर यकीन कर सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट यहां पर है, आप सिर्फ मैक्सिमम 30 FPS में वीडियो को रिकॉर्ड कर सकते हो ओनली 1080 पिक्सल तक। आप आप लोगों को लग सकता है कि इस प्राइस में तो यही मिलता है, नहीं गाइस, आप लोग Xiaomi के स्मार्टफोन को चेक कर सकते हो, Realme की फोन्स को भी आप लोग चेक कर सकते हो, जहां पर 30 FPS 4K में वीडियो शूट कर सकता है, लेकिन ये वाला स्मार्टफोन आपको नहीं देगा, ठीक है। और इसी वीडियो रिकॉर्ड के अंदर आपको फ्रेम ड्रॉप देखने के लिए मिलेगा, लेकिन बाकी सारे क्रिएटर्स जो भी रिव्यू कर चुका है ऑलरेडी, मतलब कि बायस्ड रिव्यू की मैं बात कर रहा हूं, वहां पे ये इशू उन्होंने नहीं उठाया, क्योंकि ब्रांड के साथ इंटरेक्शन होना बहुत ज्यादा जरूरी है। अब देखो सारा कुछ पॉइंट मिलकर मैंने सारे के सारे नेगेटिव पॉइंट्स आपके साथ शेयर की, शायद आप लोगों को बुरा लग रहा है, लेकिन अब जरा सुनो। देखो मान लीजिए कि आप एक अच्छा खासा ड्रेस पहनकर बाहर घूमने जा रहे हो, आपको लड़कियां देख रही है, ठीक है, और वो लोग सोच रहे हैं कि चलो भाई बंदा कितना ज्यादा हैंडसम है, लेकिन अंदर आपकी कुछ भी नहीं है, मतलब नॉलेज या फिर कम्युनिकेशन स्किल ये कुछ भी नहीं है। तो क्या लगता है आपको, वो जो लड़की है अगर आपके साथ बात करता है तो कितनी देर तक वो लड़की आपके साथ बात करेगी? सिर्फ और सिर्फ दो या फिर तीन मिनट। जब भी वो लड़की आकर आपको बोलेगा हाय I am, मान लीजिए समथिंग, तो और आप बोलोगे हेलो, इतना ही, बस खत्म। और यही सेम केस गैलेक्सी F15 के साथ है। वो क्यों? क्योंकि सुपर एमोलेड 90 हर्ट्ज की रिफ्रेश रेट। आप लोगों को लग सकता है कि नहीं भाई सुपर एमोलेड है, इतना सारा कुछ भाई इस प्राइस में सुपर एमोलेड, तो मार्केटिंग स्ट्रेटजी बहुत ही अच्छा खासा है सैमसंग की, मानना पड़ेगा। अच्छा देखो प्राइस कितना है, फोर वन ट्वेंटी एट जीबी की प्राइस है थर्टीन थाउजेंड, लेकिन असल में इसकी प्राइस है फिफ्टीन थाउजेंड के करीब फोर वन ट्वेंटी एट जीबी की। और बात करें सिक्स वन ट्वेंटी एट जीबी की, तो अभी आपको Fourteen thousand four hundred double nine में देखने के लिए मिल जाएगा। लेकिन अगर आपके पास दिमाग है तो आप लोग ऑप्शनल ढूंढोगे, जैसे कि iQOO Z6 Lite या फिर Redmi 13C, इन सारे स्मार्टफोन्स की तरफ आप लोग जाओगे, ना कि Galaxy F15 5G की तरफ। ओवरऑल ये फोन आपको नहीं लेना है, ये तो मेरा सजेशन है। लेकिन नहीं, अगर आप लोग को सिर्फ शो ऑफ करना है क्योंकि थोड़ा सा फ्लैगशिप लुक है या फिर सुपर एमोलेड है, तो ये आपकी चॉइस है। लेकिन थोड़ा सा दिमाग को हिलाओ, मतलब हाँ ठीक है, तो हिला के फिर सोचो कि हाँ मेरे पास ऑप्शन तो बहुत सारा है, बाकी सारे फोन्स को देखकर फिर डिसीजन पक्का करूं कि ये फोन मुझे लेना है या फिर नहीं। I hope video आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल हुआ बिना फोन को देख के ही। I know guys, आप लोगों को बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल लगता है मेरा वीडियोस। और साथ ही साथ देखो आप लोग को सब्सक्राइब करना है, क्योंकि अगर आप सब्सक्राइब नहीं करोगे तो मतलब मुझे अच्छा नहीं लगता कि मैं आपके लिए वीडियोस बनाऊं और आपको थोड़ा सा एंजॉयमेंट दूं, ठीक है। और वैसे भी एक हेडफोन की रिव्यू मैं करने वाला हूं बहुत ही जल्दी, हेडफोन अभी आ रहा है, ठीक है, मतलब मैंने ऑर्डर की है। तो मैं मिलूंगा आपके साथ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।